क्या आपको पता है कि जब हम कुछ नई चीज़ें सीखते हैं तो हमारे दिमाग के अंदर क्या क्या घटनाएँ होती है और किसी नई चीज़ को सीखने के लिए हमें बार बार प्रैक्टिस क्यों करना पड़ता है और हमारे दिमाग से किसी भी प्रकार की नई या पुरानी यादें क्यों मिट जाती है या हमारे साथ ऐसा क्यों होता है और इसके पीछे की मेन कारण क्या है? या क्या आपको पता है कि hipocampus क्या होता है? तो ये सारे सवालों का जवाब जानने के लिए आप इसे थोड़ा ध्यान से सुनना। देखिए, आपके साथ भी कभी कुछ ऐसा हुआ होगा कि कुछ बातें लंबे समय तक याद रहती है तो कुछ बातें इंसान समय के साथ साथ भूलने लगता है और ऐसी घटनाएँ लगभग हर एक इंसान के साथ होता है। तो इसलिए मन में एक सवाल उठता है कि आखिर हमारे साथ ऐसा क्यों होता है? तो ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वैज्ञानिकों के एक समूह ने इसके पीछे की वजह को तलाश लिया है। तो चलिए इंसान की brain memory पर होने वाले इस शोध के बारे में विस्तार से जानते हैं, तो थोड़ा ध्यान से समझिएगा। कैलिफोर्निया इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी के शोधकर्ताओं ने इसके लिए चूहे पर एक experiment किया है और इस experiment में पता लगा है कि किसी घटना या संकेत को लेकर दिमाग में brain सेल का समूह इंटरनल brain पार्ट से आपस में लगातार इलेक्ट्रिकली कनेक्ट रहता है, तो इस स्थिति में वह घटना लंबे समय के लिए याद रहती है। जबकि वहीं इसके विपरीत जब न्यूरॉन सेल का समूह इंटरनल brain पार्ट से आपस में लगातार इलेक्ट्रिकली कनेक्ट नहीं रहता है तो इस स्थिति में इंसान उस चीज़ों को जल्दी से भूलने लगता है। शोधकर्ताओं का दावा है कि इस Research के जरिए उन्हें यह पता लगाने में सफलता मिल सकती है कि आखिर स्ट्रोक और अल्जाइमर जैसे बीमारी इंसान की मेमोरी को कैसे प्रभावित करता है। वैसे इस शोध के दौरान चूहे को सफेद दीवार में पाँच फीट लंबे बाड़े में रखा गया था और बाड़े के दोनों छोरों पर चूहे के लिए भोजन रखा गया था और साथ ही उसके खाने तक पहुंचने के लिए एक जटिल रास्ता भी बनाया गया था। इस experiment के दौरान जब भी चूहे को भूख लगती थी तो चूहा सूंघते हुए अपने भोजन तक पहुंच जाता था और सेम यही प्रक्रिया 20 दिनों तक जारी रहा। शोधकर्ताओं ने इस 20 दिनों के दौरान गौर किया कि लगातार 20 दिनों तक चूहे को भूख लगने पर चूहे के brain की न्यूरॉन सेल उसके दिमाग में उपस्थित hipocampus भाग से लगातार इलेक्ट्रिकली कनेक्ट रहता था और इसलिए चूहा रोज अपने खाने के लिए जटिल रास्ते से गुजरकर अपने भोजन तक पहुंचता था। वैसे चूहे के द्वारा यह प्रक्रिया लगातार होने के कारण चूहा को वह रास्ता याद हो चुका था, जिसके कारण अब भूख लगने पर चूहा आसानी से खाने तक पहुंच जाता था। शोधकर्ताओं के अनुसार इस शोध के अंत में कंक्लूजन यही निकला कि शुरुआती में चूहों को खाने तक पहुंचने के लिए मुश्किलें हो रही थी, लेकिन जैसे ही उसके brain में उपस्थित hipocampus भाग ने भूख की वजह से उसके न्यूरॉन सेल पर प्रहार करना शुरू किया तो वह आसानी से खाने तक पहुंचने लगा। इसका मतलब यह है कि चूहों को आसानी से यह रास्ता याद हो चुका था। ठीक उसी प्रकार से हम मनुष्य के साथ भी यही होता है। जैसे कुछ काम करने की शुरुआत में हमें बहुत कठिनाइयाँ झेलनी पड़ती है और इसी दौरान हमारे मस्तिष्क में उपस्थित न्यूरॉन सेल इससे रिलेटेड brain सेल या दूसरे पार्ट से आपस में पहली बार कम्युनिकेट करता है, जिसके कारण इस नई काम को सीखने में समय लगता है। और जब इस चीज़ को आदत लग जाती है तो अब हमें वह कठिन काम आसान लगने लगता है। इसका मतलब कि जिस भी काम को करने में हमारे mind के ऊपर यानी कि brain सेल या न्यूरॉन सेल पर प्रेशर पड़ती है तो उस काम को हमारा दिमाग हमेशा के लिए अपने अनकॉन्शियस मेमोरी में फ्यूचर के लिए स्टोर करके रख लेता है, जो कि आगे काम आता है। वैसे इस प्रक्रिया के दौरान हमारे mind को थोड़ा मेहनत करना पड़ता है और फिर बाद में सब सही हो जाता है।